बिहार के हर बच्चे को इंग्लिश में अब कम से कम एक सौ में पचानवे नंबर आएगा, और वो भी सिर्फ एक सेकंड में। ऐसे ऐसे फंडे लेकर आता है okay English Academy हर दिन इस चैनल पर शाम छह बजे। ये बच्चे कहते हैं कि भाई वाह, अगर अंग्रेजी पढ़नी है तो सिर्फ okay English Academy पर क्या ट्रिक बताते हैं सर। आज वैसे ही ट्रिक की एक क्लास है, मैं आपको बताने वाला हूं कि वो Tense जिससे हर साल एग्जाम में आठ से दस क्वेश्चन आते हैं, आप एक सेकंड में कैसे बना सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। लाखों स्टूडेंट्स का परिवार okay English Academy, आप जाएं अभी प्ले स्टोर पर देखें, वन लाख प्लस स्टूडेंट सिर्फ इंग्लिश पढ़ने के लिए इस ऐप को इंस्टॉल किए। बढ़ते हैं आगे, आपको खैर मैं दिखाता हूं इस ट्रिक को। और ये ऐसा नहीं कि मैं अपनी तरफ से आ, कुछ इसमें मैं इनोवेट करने जा रहा हूं, नहीं ऐसा कुछ नहीं, मैं आपको वही पैटर्न बताने वाला हूं। हाँ, ट्रिक्स मेरे अपने होंगे, बट ये जो पैटर्न है मैं आपको वो वही बताने वाला हूं जो आपके एग्जाम में ऑलरेडी पूछा गया है। मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दिखाता हूं। दो हज़ार इक्कीस के दो हज़ार इक्कीस में आर्ट्स वालों को पूछा गया क्वेश्चन, दो हज़ार बीस में साइंस एंड कॉमर्स वालों को पूछा गया क्वेश्चन, दो हज़ार उन्नीस में साइंस और कॉमर्स वालों को पूछा गया क्वेश्चन। ये तीन क्वेश्चन मैंने सामने इसलिए रखा ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि पिछले तीन चार सालों से आपका पैटर्न कैसा रहता है Tense के पूछे जाने का। पहले तो आप वो जान लें। तो चलो ठीक है, अब आपने जान लिया कि आपका पैटर्न कुछ इस तरह का होगा कि आपके सामने एक क्वेश्चन होगा, वहां पे चार ऑप्शंस होंगे, यहां पर वर्ब का फॉर्म है, ये देखो जैसे ये सेकंड फॉर्म है, ये पहला फॉर्म है, ये आपका ये ये आपका थर्ड फॉर्म है। आपको बताना है कि ये जो V1 से लेकर के ये V5 तक है, इनमें से कौन सा आपका सही वाला ऑप्शन होगा, सही वाला आंसर होगा। मैं अभी ये क्वेश्चन आपसे, इसका आंसर मैं नहीं लूंगा आपसे, ना मैं आपको बताऊंगा। ये दूसरा क्वेश्चन है, मैं ये भी नहीं बताने जा रहा, और ये तीसरा क्वेश्चन है, मैं ये भी नहीं बताने जा रहा अभी। मैं आपको सबसे पहले वो ट्रिक बता देता हूं कि उस ट्रिक से आप इन सारे क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। वैसे टॉपर्स टॉपर्स कोर्स 2025 में अगर आपने एडमिशन नहीं लिया है तो अभी के अभी प्ले स्टोर पे जाइए और टॉपर्स कोर्स 2025 से जुड़िए। इंग्लिश के साथ हिंदी, उर्दू, मैथली, संस्कृत का कोर्स फ्री है। अब मैं आपको बताता हूं, ये आ, मैं आज आपको पांच टाइप के क्वेश्चन बताऊंगा एग्जाम में इस तरह के जो पूछे जाते हैं। मैंने बॉक्स बना दिया है उन सारे वर्ड्स का। आपके सामने ये जो पहली टाइप है ना, वो क्या है, देखो, look look she dot dot her homework. आपके सामने ये क्वेश्चन है, बहुत सारे बच्चे दांतों तले उंगली दबाएंगे, ये ये क्या करूं यार, look she does her homework करूं, या look she will do her homework करूं, या she is doing her homework करूं, या वॉज डूइंग हर होमवर्क करूं। बच्चे परेशान हो जाएंगे, लेकिन परेशान होने की अब जरूरत नहीं है। मैं आपको एक ट्रिक देता हूं। ट्रिक ये है कि अगर आपको एग्जाम में कोई इस तरह का वर्ड दिखे, जैसे now, this time, these days, nowadays, at present, at the moment, या फिर ऐसा भी होता है लिसन, सुनो, लुक, देखो, बी क्वाइट, शांत रहो, अगर इस तरह की चीजें आपको एग्जाम में आती हैं, ये चीजें अगर आपको एग्जाम में आती हैं, इनमें से कोई भी भाई, इनमें से कोई सा भी वर्ड, कोई सा भी, ये सब पता है क्या कहलाता है, इस सबको हम टाइम एक्सप्रेशन कहते हैं। इनमें से कोई भी टाइम एक्सप्रेशन आएगा ना तो कुछ नहीं करोगे, इज, एम या आर, इन तीनों में से कोई एक ले आओगे सब्जेक्ट के हिसाब से। तो सब्जेक्ट क्या है तुम्हारा, शी है, तो शी में क्या लगेगा, इज लगेगा। देखो ऑप्शन में इज है कहीं पर, यहां पर है। कभी कभी ऐसा होगा कि दूसरी जगह भी, दूसरे ऑप्शन में भी इज दे देगा, तब तो कंफ्यूज हो जाओगे कि इज यहां भी है, इज यहां भी है, अब आगे क्या करें। तो उसके लिए और आगे करना क्या है आपको कि वर्ब का चौथा फॉर्म ऐड कर देना है, क्योंकि ये जितने भी टाइम एक्सप्रेशन है ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में यूज होते हैं। तो इनमें से कोई भी टाइम एक्सप्रेशन दिखेगा, आंख बंद करके इज एम आर लाओगे और उसके साथ वर्ब का चौथा फॉर्म जोड़ दोगे। तो अब बताओ यहाँ पे ये चौथा फॉर्म है या नहीं है, तो सी आपका आंसर होगा। आगे बढ़ जाइए। ऐसा नहीं है कि मैंने सिर्फ एक क्वेश्चन बताया है, मैं इस पैटर्न पे दो और क्वेश्चन आपको बताता हूं। Mister Sharma dot dot in Mumbai nowadays, कौन सा वर्ड दिखा आपको? नाउअडेज दिखा, दिख गया। Is M R plus V four लगाना है अपने को, तो हमने इज लगाया, we four लगाया। क्योंकि मिस्टर शर्मा में तो आर नहीं लगेगा, एक बंदा है मिस्टर शर्मा, तो इसमें आर नहीं लगेगा। ये जवाब होगा हमारा। आगे बढ़ जाओ, next question, at the moment. अब बताओ ये एट द मोमेंट, यहां जो मैं अभी ट्रिक बता रहा था तुम्हें, इसमें एट द मोमेंट है या नहीं है? तो इसके साथ is M R plus V four लगाना है। हमारे पास एट द मोमेंट है, तो यहां पर शी में क्या लगेगा, इसमें इज लगेगा और इसके साथ चौथा फॉर्म लगेगा। बी आपका सही आंसर है। आपने पहली टाइप सीख लिया है, पहला ट्रिक आपने सीख लिया है। इस तरह के टोटल एक दर्जन ट्रिक है। अगर आपने उन बारह ट्रिक्स को पढ़ लिया तो समझो Tense में आठ में आठ, दस में दस नंबर आ गया। Tense एंड वर्ब के नाम से आता है, Tense एंड वर्ब के नाम से कोई प्रॉब्लम नहीं है। अरे कोई simple present, present continuous, present perfect, present perfect continuous जानने, पढ़ने, लिखने और उसमें दो दो तीन तीन महीना लगाकर ऑफलाइन क्लासेस में Tense पढ़ने की जरूरत नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। Vasco da Gama dot dot India in nine in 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 1498। Vasco da Gama dot dot India in 1498। Vasco da Gama ने चौदह सौ अंठानवे में क्या डिस्कवर किया भाई? आ, इंडिया को डिस्कवर किया, भारत की खोज की। आपको ये क्वेश्चन दिखेगा, आप थोड़े से कंफ्यूज होंगे कि पता नहीं मुझसे हिस्ट्री पूछ रहा है क्या। नहीं, ऐसी बात नहीं है, आपसे इंग्लिश ही पूछी जा रही है। एक्चुअली ऐसा है कि ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं, इनके आने के बाद आपको इसके साथ करना क्या है कि वर्ब के सेकंड फॉर्म को यूज करना है।
कौन कौन सा वर्ड है एक बार देख लो, एक नजर देख लो, झांक लो। अगो, लॉन्ग अगो, यस्टरडे, या फिर last week, last month, last year, या फिर प्रीवियस ईयर, प्रीवियस मंथ, या कोई हिस्टोरिक इवेंट हो, ऐतिहासिक घटना हो। जैसे प्रथम विश्व युद्ध 1914 में शुरू हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध 1945 में समाप्त हुआ, या फिर वास्को डी गामा ने भारत की खोज की चौदह सौ अंठानवे में, कोलंबस ने अमेरिका की खोज की चौदह सौ बानवे में, अशोका ने कलिंग युद्ध के बाद युद्ध करना छोड़ दिया, है ना। आगे चलो, तो ये ये सब जो चीजें मैंने अभी बताया ना, वो हिस्टोरिकल इवेंट, या फिर बीता हुआ दिन, तुम इस साल पैदा हुए, भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ, तो इस सब में सेकंड फॉर्म का यूज करेंगे, वर्ब का सेकंड फॉर्म, आंख बंद करके। अब बताओ ये हिस्टोरिक इवेंट है या नहीं, ये ऐतिहासिक घटना है या नहीं? तो जब ये ऐतिहासिक घटना है तो we to लगेगा, डिस्कवर्ड we to है। आगे बढ़ जाओ, लॉन्ग अगो we to का यूज करो, यहाँ पे डाइड we to है, ओ सॉरी यार डाइज है ना ये, तो इसको हम डाइड बना देते हैं, ठीक है, ये सी आपका सही जवाब। आगे चलो, next one, my father dot dot from his job last year. Last year मैंने क्या बोला, last year, last week, last month, ये हो सेकंड फॉर्म यूज करो, रिजाइंड सेकंड फॉर्म है। आगे चलो, नेक्स्ट वन, टाइप थ्री की तरफ आते हैं। She dot dot her birthday next week. अब कुछ वर्ड्स मैं आपको बता रहा हूं, फिर ये बताऊंगा इसके साथ लगाना क्या आपको। वर्ड्स को एक बार देख लो, पढ़ लो, रट लो। Next, coming, upcoming, tomorrow, soon, आने वाला दिन, महीना, साल। इस टॉपिक पर अब तक की सबसे बेस्ट वीडियो मैंने बनाई है। इनमें से कोई भी वर्ड हो, आपको क्या करना है, शैल या विल के साथ वर्ब का पहला फॉर्म लगा देना है। आपके सामने सब्जेक्ट she है, अच्छा दिख क्या गया आपको, next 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 next, next week, next month, next year. Shall will plus V one लगाओगे, डिपेंड करेगा सब्जेक्ट पे। सब्जेक्ट she है तो शी में आप विल लगाएंगे और पहला फॉर्म लगा देंगे। शैल आप कब लगाएंगे, तो जब आई और वी होगा ना तब आप शैल लगाएंगे, ठीक है। अब आगे चलो, नेक्स्ट क्वेश्चन। टुनाइट, आज रात आने वाला है। They dot dot to the movies tonight. Will go होगा यहां पर, will go होगा, क्योंकि आई you we दे के साथ हम क्या लगाते हैं, आई you we दे के साथ हम शैल या विल लगाते हैं। अब ये आई you we दे कह रहा हूं मैं, मैं कह रहा हूं आई वी के साथ शैल लगाते हैं, बाकी जो भी होते हैं हम उसमें विल लगाते हैं। आई और वी के साथ हम शैल लगाते हैं, रेस्ट जो भी सब्जेक्ट होगा हम उसमें विल लगाएंगे। तो सबसे पहले दे के साथ विल आएगा और वर्ब का पहला फॉर्म, तो गो है तो गो ही आएगा। आगे चलो नेक्स्ट वन, अगला it dot dot be very cold next week. अगले हफ्ते बहुत ठंड पड़ेगी, बहुत ठंडा होगा नेक्स्ट वीक। अब देखो यहाँ पर आ, ये जो नेक्स्ट है shall will plus V one लगेगा, इट में आप विल लगाएंगे। मैंने क्या बोला कि जैसे ही आपको आई वी दिख जाए शैल लगाएंगे, अगर आई वी नहीं दिख रहा है तो आप विल लगाएं। यहां भी आई वी नहीं है, यहां भी आई वी नहीं है, और यहां भी आई वी नहीं है, इसलिए तीनों में विल लगा है। आगे चलिए टाइप फोर में आते हैं। टाइप फोर थोड़ा डिफरेंट है। टाइप फोर ये नहीं कि इस सब में एक ही चीज लगेगी लगेगी, सब में अलग अलग चीजें। अब जैसे देखो is am are was were आपको दिखे ना कहीं पे, तो इसके बाद ठीक आपको वर्ब का चौथा फॉर्म लगाना है। कहीं पर आपको हैज have had दिखता है तो आपको इसके ठीक बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है, और कहीं पर आपको do did does दिखता है तो आपको वर्ब का पहला फॉर्म लगाना है। स्टार्ट करते हैं, आपके सामने क्वेश्चन है have you dot dot the Taj Mahal. अब आप ये बताएं कि इसमें से कौन सा ट्रिक यहां पर एप्लीकेबल है। हैज have had है ना, हैज have had के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाते हैं। यहां पर हैज have had में से क्या मिल रहा है, हैव मिल रहा है। अब इसके साथ जो वर्ब आएगा ना, यहां पर थर्ड फॉर्म लगाएंगे। अब ये जो सी है ना, उसका थर्ड फॉर्म सीन होता है, तो ये have you seen the Taj Mahal हो जाएगा, डी आपका करेक्ट आंसर। आगे चलो, they are dot dot to Europe, ये जो आर दिख रहा है ना आपको, is am are was were के साथ, is am are was were के साथ वर्ब का चौथा फॉर्म लगता है, फोर्थ फॉर्म, तो ट्रैवलिंग सही आंसर होगा यहाँ पे। और अगला क्या है, how did you dot dot such a puzzling question. यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, डिड दिख रहा है। तो मैंने क्या बोला यहाँ पर, जैसे ही आपकी नजर डिड पे पड़ेगी, डिड हो, डज हो, डू हो, कुछ भी हो, आपको वर्ब का पहला फॉर्म लगाना है, तो सॉल्व आपका करेक्ट आंसर होगा। आपने चार क्वेश्चंस कर लिए, चार टाइप के क्वेश्चंस कर लिए, और अब हम दो और टाइप, सॉरी एक और टाइप करने वाले हैं। ये लास्ट टाइप है, टाइप फाइव। स्टार्ट करते हैं। यहां पे देखो इन दोनों में भी फिर कुछ अलग अलग है। आपको अगर कहीं पर हैज बीन have been दिखता है और आपसे पूछा जा रहा है कि हैज बीन have been के साथ वर्ब का कौन सा फॉर्म लगाना है, तो आप बोलोगे वर्ब का चौथा फॉर्म लगेगा वहां पे। और ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि कहीं कहीं पर आप देखेंगे कि सिंस फॉर पहले से दे दिया रहता है क्वेश्चन में, उसके साथ कोई ना कोई टाइम एक्सप्रेशन भी दिया रहता है, जैसे since morning, for a long time, since 2010, for five years, इस तरह का अगर क्वेश्चन हो तो आप क्या करेंगे, आंख बंद करके फिर आप हैज बीन या have been इसके साथ वर्ब का चौथा फॉर्म लगा देंगे, क्योंकि ये सिंस फॉर के साथ टाइम एक्सप्रेशन दिया रहेगा यहाँ पे, और आपसे वर्ब का फॉर्म पूछा जाएगा कि बताओ इसमें वर्ब का कौन सा फॉर्म आने वाला है, V one, V two, V three, V four या वी फाइव। तो आप बोलना कि वी फोर आएगा और ये अकेले ही नहीं आएगा, अपने साथ हैज बीन और have been को भी लाएगा। अब हैज बीन और have been ये तो डिपेंड करेगा सब्जेक्ट पे ना कि आपका सब्जेक्ट कैसा है। अगर आपका सब्जेक्ट I है have been लगाओ, अगर आपका सब्जेक्ट she है हैज बीन लगाओ।
चलो खैर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने इस पैटर्न पे, टाइप फाइव पे या Trick 5 पे कह सकते हो आप। Sonam has been dot dot in this college since 2005। अब बोलो कौन से पैटर्न पे ये क्वेश्चन, इस वाले पैटर्न पे या इस वाले पैटर्न पे, ऊपर वाले पैटर्न के अकॉर्डिंग या नीचे वाले पैटर्न के अकॉर्डिंग? तो नीचे वाले पैटर्न के अकॉर्डिंग। यहाँ सिंस फॉर के साथ टाइम एक्सप्रेशन है, सिंस के साथ टाइम एक्सप्रेशन है, तो क्या करेंगे, आंख बंद करेंगे, हैज बीन या have been, sorry आंख बंद करेंगे और यहाँ पर सॉरी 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 यार सॉरी यार, यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, हैज बीन दिख रहा है और हैज बीन के ठीक बाद जगह खाली है, आपसे वर्ब का फॉर्म पूछा जा रहा है। हैज बीन या have been पहले से दे दिया गया है, वर्ब का चौथा फॉर्म पूछा जा रहा है, तो वर्ब का फॉर्म पूछा जा रहा है, तो आपको कौन सा फॉर्म लगाना है, चौथा फॉर्म लगाना है। टीचिंग आपका सही जवाब है। बट आगे चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये dot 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 up this mountain for two hours, ठीक है, they dot dot up this mountain for two hours. जी हाँ, अब ये जो ये वाला जो पैटर्न है ना, इस पैटर्न का क्वेश्चन ये है। यहां आपने क्या देखा कि फॉर के साथ टाइम एक्सप्रेशन दे रखा है और अब आपसे पूछा जा रहा है कि मेन वर्ब का कौन सा फॉर्म लगेगा। तो यहां पर फॉर के साथ टाइम एक्सप्रेशन जब दिया हुआ हो तो आपको हैज बीन या have been के साथ चौथा फॉर्म लगा लेना है। डिपेंड करेगा सब्जेक्ट पे, आपका सब्जेक्ट दे है तो दे के साथ have been climbing आपको यूज करना है, दे के साथ हैज नहीं लगेगा। देखो हैज और हैव की जहां तक बात है तो ये जो चार सब्जेक्ट मैं लिख रहा हूं इसमें आप बिल्कुल रट लो, याद कर लो, इसको समझ लो, जो करना है करो कि आई, you, we और दे, इन चारों में हैव ही लगता है। I have, you have, we have, they have. I have been, you have been, we have been, they have been. आगे चलो, नेक्स्ट वन क्या है, नेक्स्ट वन क्या है बॉस? अगला क्वेश्चन है I dot dot for you since ten A M. अब देखो यहाँ पर सिंस या फॉर के साथ मैंने क्या बोला, टाइम एक्सप्रेशन अगर होगा तो हैज बीन या have been plus V four लगाएंगे। डिपेंड करेगा आपके सब्जेक्ट पे, आपका सब्जेक्ट I है, इसमें have been लगेगा, have been waiting ये वाला आपका आंसर है और ये आंसर सही है। कितने क्वेश्चन किए हम लोगों ने? तीन क्वेश्चन किए। टोटल कितने ट्रिक्स पढ़े? पांच ट्रिक पढ़े। इन फाइव ट्रिक्स के बाद आप सिर्फ एक एक सेकंड ले रहे हैं, आंसर कर रहे हैं। टोटल कितना मैंने कहा है? बारह ट्रिक का है, मैंने पढ़ा रखा है ऑलरेडी। कहां पढ़ा रखा है? टॉपर्स 12th course 2025 में। अभी के अभी जाइए और जुड़ जाइए उससे, टेंशन फ्री हो जाइए। अंग्रेजी में पंचानवे नंबर सबको आएगा बिहार में। साइंस और आर्ट्स के अगर स्टूडेंट हैं आप तो साइंस आर्ट्स के लिए हमने बिहार का सबसे सस्ता कोर्स लॉन्च किया है जिसका नाम है mission 25। चौदह सौ निन्यानवे वाला कोर्स अब सिर्फ नौ सौ निन्यानवे में मिल रहा है। लाइव क्लास के साथ फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ्स पूरे एक साल तक पढ़ाएंगे। आर्ट्स, हिस्ट्री, पॉलिटी जितने भी पेपर्स हैं सारे लाइव क्लास के साथ हम पढ़ाएंगे सिर्फ 99 में, नाइन नाइनटी नाइन, नौ सौ निन्यानवे में।
कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपके पास कुछ ऑफिशियल नंबर्स हैं, आप इन पर कांटेक्ट कर सकते हैं, इस पर कॉल कर सकते हैं, इस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। किसी भी कोर्स से अगर आपको जुड़ने में परेशानी हो रही है तो, लेकिन कोर्स से जुड़ने के लिए पहले आपको प्ले स्टोर पे जाकर Okayenglish Academy को इंस्टॉल करना पड़ेगा। मिलता हूं फिर मैं आपसे बैच में, इंग्लिश और हिंदी के लिए टॉपर्स कोर्स में और साइंस आर्ट्स के पेपर्स के लिए mission 25 में। ढेर ढेर सारी शुभकामनाएं। Love you a lot, have a great and wonderful night.